प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, 2021 के जीएस प्रिपरेशन के तहत हम आपके लिए लेके आए हैं प्रैक्टिस पेपर, जो डेली बेस पे आपको एक प्रैक्टिस पेपर दिया जाएगा जिसमें क्वेश्चन की संख्या आपकी 30 से 32 होगी। तो आप अगर डेली बेस पे करते रहेंगे तो आपको बहुत सारे लाभ यहाँ से होने वाले हैं। पिछले विगत वर्षों में पूछे गए समस्त प्रैक्टिस पेपर को एक साथ हम लेकर के आए हैं आपको चैप्टर वाइज सारे प्रैक्टिस पेपर। अब यहाँ पे आप जानते हैं कि दो तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं हर एक एग्जाम में, चाहे वो यूपीपीसीएस का हो, चाहे Ro Aro का हो, चाहे किसी का पेपर हो, तो वहाँ पे आपको दो प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक प्रश्न होता है आपका रिपीटेड प्रश्न और एक होता है रिलेटेड प्रश्न, यानी आर इंटू आर. यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि दोहरावे के प्रश्न हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, जबकि उससे संबंधित टॉपिक से भी प्रश्न आपसे पूछे लिए जाते हैं। आप यूपीपीसीएस देना चाहते हैं, Ro Aro देना चाहते हैं, या Sachivalaya Ro Aro देना चाहते हैं, या सचिवालय में कई प्रकार के अलग अलग वैकेंसियाँ आई उसमें आप सम्मिलित होना चाहते हैं, यूपी ट्रिपल एस सी का कोई पेपर देना चाहते हैं, या फिर आप यूपी टेट देना चाहते हैं, समस्त परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण श्रृंखला लेकर के हम आपके लिए आए हैं। समस्त सब्जेक्ट जितने भी आपको होते हैं सबके प्रैक्टिस पेपर विथ डिस्क्रिप्शन आपके लिए रो, रोज एक प्रैक्टिस पेपर आता रहेगा, तो आप देखते रहिए और जल्द ही इसकी संख्या आपके संख्या के आधार पर इसकी संख्या को बढ़ा दिया जाएगा। व्यू और सब्सक्राइब और उसके चैनल के रेटिंग के हिसाब से आपकी श्रृंखला को बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाया जाएगा। तो अतः आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों को शेयर कर दें। जितना अच्छी रेटिंग आएगी उसी श्रृंखला को उतनी तेज़ी के साथ आगे बढ़ाया जाएगा। तो आप सबके प्यार और सहयोग से ही यह चैनल चल रहा है, तो आप सबके प्यार और सहयोग का लगातार मिलना चाहिए। ठीक है, चलें आगे बढ़ें। चलिए यहाँ पर अगर हम ध्यान दें तो आज हम चैप्टर जो लिए हैं वो चैप्टर है विटामिन और पोषण। तो चलिए जल्दी से चैनल को आप सब्सक्राइब ही कर चुके होंगे। चलिए आप क्वेश्चन की स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिस्कशन, कोई भी बात बीच में नहीं होगी, बस क्वेश्चन आंसर और उससे रिलेटेड मैटर। ठीक, अब चलिए कह रहा है नंबर एक प्रश्न है आपका, फंक ने निम्नलिखित में से किसका आविष्कार किया था? फंक ने किसको ढूंढा था, किसके आविष्कार पे चर्चा की थी? तो फंक ने किसका आविष्कार किया था? विटामिन का किया था। किसका किया था? विटामिन का किया था। अब यहाँ विटामिन के बारे में अगर हम लोग समझें तो विटामिन हमारे बॉडी में कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की विटामिन होती हैं। एक होती है पानी में सॉल्युबल विटामिन और दूसरी विटामिन जो होती है वो वसा में घुलनशील विटामिन होती है। पानी में घुलनशील विटामिन आपकी बी कॉम्प्लेक्स होती हैं और विटामिन सी होती हैं। ठीक है, विटामिन बी को बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं क्योंकि इसके अंतर्गत और भी विभिन्न प्रकार की विटामिन आती हैं, आप इस बात को जानते होंगे। ठीक है, इनके नाम भी याद करना होता है, इनसे फंक्शन भी याद करने होते हैं, इनके कैरेक्टर भी याद करते हैं, हर एक चीज़ आपको बताई जाएंगी, घबराइए मत।
वसा, आप जानते हैं कोई व्यक्ति को हेडेक हो जाता है, उसे क्या कहते हैं, अटैक आ गया, ठीक। अटैक कब होता है? जब उसे हेडेक हो जाता है, ठीक है। ई यानी विटामिन ए डी ई के, एडेक, एडेक कब होगा? जब कहते हैं ना कि उसको हार्ट अटैक हो गया। हार्ट अटैक क्यों हुआ? क्योंकि उसको फैट जमा रहा था, ब्लड सर्कुलेशन सही नहीं हो रहा था, ठीक, अटैक हो गया। तो यहाँ से हेडेक याद कर लेंगे, हेड एडेक, एडेक का मतलब क्या होगा? विटामिन ए डी और ई और के, ये चार विटामिन जो होती हैं किसमें घुलनशील विटामिन होती हैं? तो ये वसा में घुलनशील विटामिन होती हैं। दो चीज़ें आपकी क्लियर हुई, पानी में घुलनशील विटामिन, विटामिन बी और विटामिन सी, और वसा में घुलनशील विटामिन, विटामिन ए डी ई और के। कोई दिक्कत किसी को? चले आगे बढ़े। अगला, अब यहाँ पे अगर हम बढ़ेंगे तो कह रहा है कि 1912 ईस्वी में प्रश्न पूछा गया था, कब खोजा गया था? तो 1912 ईस्वी में पोलिश वैज्ञानिक कैसिमिर फंक ने पहली बार विटामिन की खोज की अवधारणा प्रस्तुत की थी या विटामिन की खोज की थी, ठीक है। कह रहा Vitamins क्या होते हैं, Vitamins क्या होते हैं, एमपी पीसीएस में पूछा गया प्रश्न है, आप इसके लेवल को समझ सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो Vitamins क्या होते हैं? कार्बनिक यौगिक हैं। विटामिन क्या है? कार्बनिक यौगिक है। आप जानते हैं यौगिक दो प्रकार के होते हैं, जिसमें कार्बन के तत्व पाए जाते हैं उसे कार्बनिक यौगिक कहते हैं, और जिसमें कार्बन के तत्व नहीं पाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? अकार्बनिक यौगिक कहते हैं। कार्बनिक यौगिक में जैसे आपका ग्लूकोज है, फैट है, विटामिन है, ठीक है, मिनरल है, ये सभी चीज़ें किसमें आती हैं? कार्बनिक यौगिक के अंतर्गत आती हैं, ठीक। Vitamins जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं जो कि शरीर के उपापचयी अपक्रियाओं, शरीर के उपापचयी अपक्रियाओं मतलब जो शरीर के अंदर होने वाली घटनाएं हैं, जैसे कि श्वसन है, रिस्पायरेशन है, डाइजेशन है, ठीक है, ये सभी क्रियाएं उत्प्रेरकों कैटलिस्ट की क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं। जंतुओं को अधिकांशतः विटामिन भोजन से ही प्राप्त होते हैं क्योंकि इनका संश्लेषण पादप करते हैं। कह रहा है जंतुओं को अधिकांशतः विटामिन कहाँ से प्राप्त होते हैं? पादप से ही प्राप्त होते हैं। कहाँ से प्राप्त होते हैं? भोजन से ही प्राप्त होते हैं, ठीक है, क्योंकि इनका संश्लेषण पादप करते रहते हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि विटामिन का संश्लेषण कौन करता है, तो आप कहेंगे विटामिन का संश्लेषण कौन करता है? पादप करते हैं। अब तक लगभग 20 प्रकार के Vitamins ज्ञात हो चुके हैं, जिनको दो श्रेणियों में बांटा गया है, जल में घुलनशील विटामिन और वसा में घुलनशील विटामिन। अब हमारे परीक्षा के दृष्टि से जो पूछे जाते हैं जल में घुलनशील विटामिन, मैंने आपसे बता दिया कौन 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 से होते हैं। विटामिन बी होती हैं और विटामिन सी होती हैं, जबकि वसा में घुलनशील विटामिन हमारी परीक्षा की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण है वो है ए डी ई और के, ठीक है। ये परीक्षा के दृष्टि से कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप बीएससी एमएससी करेंगे तो आपको लगभग बीसों के बारे में अध्ययन करना होता है, ठीक। निम्नलिखित में से यौगिकों के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है? कह रहा है निम्नलिखित में से यौगिकों के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है। जैसे कि मैं आपसे बात करूं तो आप जानते हैं कि हम जो लोग, हम जो, हम लोग जो पोषक तत्व लेते हैं उसे क्या कहते हैं?
उसे न्यूट्रिएंट कहते हैं, यानी पोषक तत्व कहते हैं। ठीक, पोषक तत्व तो हम कितने प्रकार के खाते हैं? तो लगभग हमने पोषक तत्व जो हमारे होते हैं वो छः प्रकार के होते हैं। कितने होते हैं? छः प्रकार के होते हैं। सबसे ज़्यादा हम कार्बोहाइड्रेट खाते हैं। कार्बोहाइड्रेट को क्या कहते हैं? ऊर्जा देने वाला पदार्थ कहते हैं या एनर्जी गिविंग फूड कहा जाता है। फिर हम लोग किसको खाते हैं? फैट को खाते हैं। इसे भी क्या कहते हैं? एनर्जी गिविंग प्रोडक्ट कहते हैं या फूड कहते हैं, जो हमें ऊर्जा देता है। उसके बाद हम लोग प्रोटीन खाते हैं। प्रोटीन क्या होता है? बॉडी बिल्डिंग फूड होता है, जो हमारे शरीर की क्रिया, शरीर को बनाने का कार्य करता है। फिर हम लोग खनिज खाते हैं। खनिज किसका काम करता है? खनिज हमारे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को मेंटेन करने का और रोगों से लड़ने की शक्ति देता है। हम लोग Vitamins खाते हैं। विटामिन क्या होता है? भोजन में सहायक आहार होता है। और उसके बाद हम लोग जल को भी पीते हैं और कुछ रेशेयुक्त पदार्थ को खाते हैं जो हमारे पाचन में सहायक होता है। यानी इस प्रकार से हम पूरे छह तत्वों को भोजन में ग्रहण करते हैं जो हमारे शरीर को बनाए रखने और शरीर के अंदर होने वाली समस्त क्रियाओं के लिए उपयोगी होता है। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी बात को अच्छी तरह से समझ पा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर बात पूछा जाए सहायक आहार कारक कौन है, तो आप कहेंगे विटामिन से। कौन है? विटामिन से। ठीक है, विटामिन एक ऐसा यौगिक है जो सहाय सहायक आहार कारक भी है। इस विचार को स्पष्ट करने वाले वैज्ञानिक पहले वैज्ञानिक फ्रेडरिक गो गोलैंड हॉकिंस थे। ठीक, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों के विकास के लिए आवश्यक नहीं है? कह रहा कौन सा ऐसा तत्व है जो पौधों के विकास के लिए आवश्यक नहीं है? देखिए, पौधों के विकास के लिए पौधों को कितने तत्वों की आवश्यकता पड़ती? टोटल 16 तत्वों की आवश्यकता पड़ती। एक पौधों के कितने तत्वों की आवश्यकता पड़ती? 16 तत्वों की आवश्यकता पड़ती है, जिसमें से जो बहुत ज़्यादा आवश्यकता किसकी नहीं होती? सोडियम की आवश्यकता बहुत ज़्यादा नहीं होती है तुलना में यहाँ पे कैल्शियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम के। ठीक है, कंपेयर करके आपको बताना है तो यहाँ पे देख लें हम, चलिए एक नज़र डालते हैं इस पर। गौर से पूरे डिस्क्रिप्शन को सुनिएगा, डिस्क्रिप्शन ही महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन से ज़्यादा डिस्क्रिप्शन पे आप फोकस करिएगा। मैं आपसे बता रहा हूँ कि आपको खुद जब आप परीक्षा हॉल में जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आपका बिल्डअप होगा और आप हर एक प्रश्नों को करके आएंगे। मेरा प्रयास है कि हम फरवरी लास्ट तक सारे सब्जेक्ट के जितने क्वेश्चन आज तक पूछे गए हैं सारे क्वेश्चन को श्रृंखलाबद्ध तरीके से करा दें। मार्च में हमारा प्रयास है कि अभी पिछले दो तीन साल में जो पेपर कराए गए उन पूरे पेपर का साल पेपर आपको करा दिया जाए। उसके बाद आपको जो सब्जेक्ट हैं जिसकी क्लासेस चल रही हैं वो क्लासेस, जैसे कि पर्यावरण की क्लासेस चल रही हैं, उन क्लासेस को रेटिंग आपकी अच्छी ना आने की वजह से, आपकी रेटिंग अच्छी ना आने की वजह से मेरे पास इस समय Ro Aro के जुड़ने वाले स्टूडेंटों की संख्या टोटल हो चुकी है 600 से ज़्यादा।
परंतु व्यू जो आते हैं आपके तेरह, बारह, ग्यारह आते हैं। मैंने ये भी पूछा आपसे वीडियो में कि आपको प्रॉब्लम क्या है, आप सब वो भी बताइए प्रॉब्लम क्या है। मैंने हर एक टॉपिक पे ट्राई किया, लेकिन आप सब वीडियो को क्लिक तक नहीं करते। जब आप क्लिक ही नहीं करेंगे तो आपको ये बात कैसे पता चलेगी कि इस वीडियो में बताया जाने वाला मैटर सही है या गलत है। एक दो वीडियो तो आप पूरी तरह से वॉच करेंगे तभी तो आप समझ पाएंगे कि इस वीडियो में बताया जाने वाला मैटर आपके लिए कितना इफेक्टिव है, कितना लाभकारी है। तो जब आप उस पर गौर नहीं करते हैं तो फिर कहीं ना कहीं हमारे मन में भी हताशा और निराशा आती है, जिसकी वजह से आपके वीडियो डिले होते चले जाते हैं। वहीं पे दूसरे वीडियोज को अगर आप गौर करें तो काम के आपके दस ही वीडियो पंद्रह क्वेश्चन कराए जाते हैं, बारह क्वेश्चन आपके कराए जाते हैं पीएचडी में, लेकिन उसकी रेटिंग अच्छी आ रही है, जिसके कारण उनकी संख्या वीडियो की उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। तो आप अगर इसको करेंगे तो आपको इसका ज़्यादा बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। मैं आपसे कह रहा हूँ कि आपके लिए हम ना तो आपसे पैसे ले रहे हैं, ना आपसे फीस ले रहे हैं, ना हम आपसे किसी तरह का दबाव डालते हैं शेयर करने के लिए। मैं बस आपसे इतना कहता हूँ कि अगर आप जुड़े हैं तो मेरी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम रात दिन जाग करके हम आपके लिए अगर काम करते हैं तो इतना उम्मीद तो ज़रूर करते हैं कि आप क्लिक करके एक बार देख लीजिए, एक बार सुन लीजिए कि आपके लिए इसमें मैटर है क्या। जो चीज़ें आप पेड बैच में खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, ढूंढ रहे हैं ना इधर उधर, वो सारी चीज़ें हम आपको कलेक्ट करके दे रहे हैं, फ्री में दे रहे हैं, फिर भी आप क्लिक नहीं करेंगे, वीडियो क्लिक नहीं करते हैं और ऊपर से आप हमें whatsapp पे कंप्लेन करते हैं कि आप जो है वीडियो नहीं डाल रहे हैं, तो ये थोड़ा सा बुरा लगता है। आप भी हमारी बात को समझ पा रहे होंगे जो मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ। कुछ लोग बहुत भद्दे कमेंट कर देते हैं कभी-कभी, तो चीज़ें बहुत अच्छी नहीं लगती हैं। आप पढ़े लिखे लोग हैं, whatsapp पे अजीब अजीब से मैसेज कर देते हैं कुछ लोग, मतलब उसका कोई अर्थ नहीं है और मुझे लगता है कोई कभी वीडियो भी नहीं देखते होंगे, लेकिन ऐसे लोग आते हैं अजीब अजीब कमेंट कर चले जाते हैं। कुछ ऐसे लोग हैं जो बहुत चिंतित हैं अपने बैच को लेकर के, वो तुरंत वीडियो को भी देखते हैं, उनका कमेंट भी आता है और नीचे कमेंट भी करते हैं, वीडियो पे भी कमेंट करते हैं, तो अच्छा लगता है। आप थोड़ा सा प्रयास किया करिए, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन को ध्यान से सुना करिए। चलिए अब मैं बात नहीं करूंगा, बस मन में थोड़ा सा खटास था इसलिए मैंने बोल दिया, अगर आपको बुरा लगा हो तो माफ़ करिएगा, ठीक है। आगे बढ़ें। पौधों के विकास के लिए सोलह अनिवार्य तत्वों की आवश्यकता पड़ती है। कितने तत्वों की आवश्यकता पड़ती है? सोलह अनिवार्य तत्वों की आवश्यकता पड़ती है, जो नीचे चिन्हित किए जाएंगे, ठीक है। जिसमें से नौ आवश्यक तत्व बृहद मात्रा में माइक्रो क्वांटिटी में लिए जाते हैं, यानी नौ तत्व माइक्रो और सात तत्व जो होते हैं वो माइक्रो क्वांटिटी में लिए जाते हैं, ठीक है, तथा सात तत्व। अब आपसे पूछा जा सकता है कि पौधों के लिए आवश्यक खनिज तत्वों या पोषक तत्वों के कितने ऐसे तत्व होते हैं जो बृहद मात्रा में आवश्यक होते हैं, तो आप कहेंगे नौ। अगर ऐसा पूछ लिया जाए कितने आवश्यक ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा आवश्यक नहीं होते हैं, तो आप कहेंगे सात, ठीक है, याद रहेगा। आगे बढ़ जाए। बृहद मात्रा को पुनः दो भागों में बांटा गया है, प्राथमिक और द्वितीयक।
प्राथमिक और द्वितीयक। प्राथमिक जैसे कि नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है। मुझे उम्मीद है कि आपको इन सबके सिंबल याद होंगे। नाइट्रोजन का एन होता है, फास्फोरस का क्या होता है, पी होता है, पोटेशियम का के होता है, कार्बन का सी होता है, हाइड्रोजन का एच होता है और ऑक्सीजन का ओ होता है। ये सिंबल तो आपको याद ही होंगे केमिस्ट्री में, अगर नहीं याद है तो याद कर लीजिए धीरे धीरे। तथा द्वितीयक पोषक कौन होता है, कैल्शियम होता है, सी ए कहते हैं इसे, मैग्नीशियम का एम जी कहते हैं, ठीक है, और सल्फर को यस कहते हैं, ठीक। पोषकों की आवश्यकता अधिक मात्रा में होती है, जबकि सूक्ष्म पोषकों की आवश्यकता पौधों को कम मात्रा में होती है, जिन्हें लौह कहते हैं, लौह तत्व कहते हैं, आयरन, ठीक है, जिंक, मैग्नीज, बोरान, तांबा, मॉलिब्डेनम और क्लोरीन। अब आप समझ पाए पूरी बात को, यानी इस चीज़ को अगर आप इस डिस्क्रिप्शन को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारा लाभ मिलने वाला है। आठ सौ चार सौ दस निन्यानवे नवासी, यह एक नंबर है, eight double zero four one zero nine nine eight nine. इस नंबर पे आप हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे हम आपको पीडीएफ शेयर कर दिया करेंगे। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा पौधों के लिए अनिवार्य पोषक नहीं है? कह रहा कौन सा ऐसा है जो पौधों के लिए अनिवार्य पोषक नहीं है? जैसा कि मैंने ऊपर बताया वो सोडियम है। सोडियम का नाम कहीं पे आपने देखा नहीं था, ये आईएएस में पूछा गया, लेकिन अब यही प्रश्न, इसी तरह का प्रश्न आपको यूपी ट्रिपल एस सी में देखने को मिलता है। भले उन्नीस सौ छियानवे में आईएएस में पूछा गया हो, लेकिन इस समय इसका स्तर आपके यूपी ट्रिपल एस सी और आपके टेट के लेवल का हो चुका है। जीवधारियों को कम से कम 27 तत्वों की आवश्यकता होती है। जीवधारियों को कम से कम कितने तत्वों की? 27 तत्वों की आवश्यकता होती है, जिनमें से 15 धातुएं होती हैं। इनमें, इनमें जो प्रभूत मात्रा में आवश्यक होती हैं वे कौन है? 15 धातुएं होती हैं, लेकिन कह रहा है उसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं वो कौन सी होती हैं वो आपको बताना है। तो जीवधारियों को पोटेशियम की आवश्यकता होती है, सोडियम की, मैग्नीशियम की और कैल्शियम की बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है। कह रहा है जीवधारियों को potassium, sodium, magnesium, calcium, sulphur, chlorine इत्यादि की आवश्यकता प्रभूत मात्रा में होती है। अतः इन तत्वों को दीर्घ मात्रा पोषक तत्व भी कहते हैं, जबकि लघु मात्रा पोषक तत्व में की आवश्यकता जीवधारियों को बहुत सूक्ष्म मात्रा में होती है। घबराने की आवश्यकता नहीं है। समस्त प्रैक्टिस पेपर आपको लगभग, मैं बता रहा हूँ, नियर अबाउट आपके 25 से तीस हजार प्रश्न हम आपको करवाने वाले हैं लगभग फरवरी लास्ट तक। आप मान चलिए कि 70-75 दिन में आप बहुत सारे प्रश्न करने वाले हैं। बस आप चैनल की रेटिंग को बढ़ाइए, वीडियो को पूरा करके जाया करिए, वीडियो को पूरा देखा करिए। एक क्वेश्चन से आप नहीं मेजर कर पाएंगे, मैं कई बार बताया हूँ। पूरे वीडियो को देखिए, श्रृंखला का पूरा वीडियो देखिए, आप वीडियो को प्ले करके रख दीजिए, सारी बातों को गौर से सुनिए। आप देखेंगे कि आप ना सिर्फ रिवीजन करेंगे बल्कि आपको बहुत सारी चीज़ें याद होंगी। जब आप बुक पढ़ेंगे ना तो उस बुक में सारी चीज़ें लाइन बाय लाइन आपको मिलती जाएंगी, आपको बहुत लाभ होने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ें।
भोजन के वर्ग में प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा सर्वाधिक होती, कहाँ पे होती है तो आप बताएंगे। देखिए ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार पूछा भी गया अलग अलग प्रश्नों में। कह रहा है भोजन के वर्ग में प्रति यूनिट कैलोरी, जो हर भोजन के यूनिट के हिसाब से कैलोरी मिलती है उसमें सर्वाधिक किसमें एनर्जी मिलती है तो वसा में मिलती है। किसमें मिलती है? वसा में मिलती है, याद रखेंगे। तो देखिए भोजन में, भोजन के वर्ग में वसा में प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा सर्वाधिक होती है, क्योंकि इनमें ऑक्सीजन कम होने के कारण इनका ऑक्सीकरण अधिक होता है। एक ग्राम हाइड्रोजन या प्रोटीन के उपापचय जारण में, कह रहा है कि अगर एक ग्राम हम प्रो कार्बोहाइड्रेट या प्रोटीन खाते हैं, एक ग्राम प्रोटीन खा लें या कार्बोहाइड्रेट खा लें तो हमें चार किलो कैलोरी ऊर्जा मिलेगी। कितनी किलो कैलोरी? चार किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है। जबकि जब हम एक ग्राम वसा का जारण करते हैं यानी भोजन पचाते हैं, एक ग्राम फैट को पचाते हैं तो हमें कितनी कैलोरी ऊर्जा मिलती है? नौ दशमलव तीन किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है। इसीलिए कहा जाता है कि फैट ज़्यादा खाने से आपके पास तक ताकत ज़्यादा आएगी, लेकिन अगर आप फैट खा रहे हैं और अगर आप वर्क नहीं कर रहे हैं, काम नहीं कर रहे हैं, तो फैट आपके बॉडी में डिपॉजिट होती जाएगी, इकट्ठा होती जाएगी। बाद में आपको फैट गो खाना पड़ेगा। जो आती ना एक तो मैडम आती हैं जो विदाउट कपड़े पहने, दो कपड़ा पहन के आ जाती है ना, देखते हैं आप, देखते होंगे टीवी में, उनके बॉडी में मांस तो है नहीं, थोड़े से स्केलेटन है पूरी, तो दिखाती ना फैट को कैंची से काट के आपका पेट अलग कर देती हैं। जब आपके बॉडी में ग्लाइकोजन की मात्रा, फैट की मात्रा बढ़ेगी तो फैटी एसिड जाकर के इकट्ठा होने लगता है, आपके त्वचा के नीचे फैट की लेयर इकट्ठा होना शुरू हो जाती है। इसीलिए फैट को ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, जितना आपको आवश्यक हो उतना ही फैट खाइए, ठीक है। अब आप समझ गए, फैट आपको बहुत ज़्यादा ऊर्जा देता है। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, चलें आगे। हम्म। सेब का सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व है क्योंकि ये बड़े स्रोत हैं। कह रहा जो हृदय रोगी होते हैं उनमें सेब का बहुत ज़्यादा महत्व होता है, सेब एप्पल का, ठीक है। इसका क्या कारण होता है, तो कारण आपको बताना है। ये केवल पोटेशियम के कारण, किसके कारण? पोटेशियम के कारण इसका बहुत ज़्यादा महत्व होता है। सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व होता है। इसके सेवन से कुल कोलेस्ट्रॉल घटता है। क्या घटता है? कोलेस्ट्रॉल घटता है, ठीक है। आप ब्लड टेस्ट कराने जाते हैं तो कोलेस्ट्रॉल आपका टेस्ट किया जाता है। सेब में पाया जाने वाला जो मेन तत्व होता है क्या होता है? एंटीऑक्सीडेंट होता है, जिसके लिए आप एंटीऑक्सीडेंट का सिरप भी खरीदने जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट रक्त वाहिकाओं में पाए जाने वाले वसा में सुरक्षा प्रदान करता है। सेब में पर्याप्त खनिज तत्व पाए जाते हैं जिससे पोटेशियम महत्वपूर्ण होता है, जो हृदय की धड़कन को नियंत्रित करता है और उच्च रक्तचाप को सामान्य बनाए रखता है।
क्लियर है? आहार में नियमित रूप से ताजे फल और सब्जियां ग्रहण करना वांछनीय है क्योंकि ये ऑक्सीकरण रोधी एंटीऑक्सीडेंट तत्वों के अच्छे स्रोत होते हैं। ऑक्सीकरण रोधी तत्व व्यक्ति के स्वस्थ बने रहने और दीर्घायु होने में किस प्रकार सहायक सिद्ध होते हैं? कह रहा है कि एंटीऑक्सीडेंट पदार्थ जब आप खाते हैं तो वह आपको लंबी उम्र देने के लिए किस प्रकार सहायक होते हैं, इसका आपको आंसर करना है। तो जल्दी से आंसर कर दीजिए। इसका आंसर ये होता है कि ये शरीर के उपापचय के उत्पाद के रूप में उत्पन्न मुक्त मूलकों को निष्क्रिय बनाते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन या उनकी कमी वाला रोग सुमेलित है? विटामिन से होने वाली कमी, विटामिन की कमी से जो होने वाला रोग होता है उसका आपको सुमेलन करना है। आंसर करिएगा, जरूर करिएगा आंसर, क्या आपको जितना पता होगा। चलिए, कैल्सीफेरॉल।